हेलो एवरीवन, आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार paneer की रेसिपी। इसे बनाने के लिए मैंने दो बड़े प्याज को स्लाइसेस में काट कर गोल्डन ब्राउन किया है। ये देखिए प्याज हमारे गोल्डन हो गए, अब मैं इन्हें निकाल रही हूँ। प्याज फ्राई करने के लिए मैंने तेल पूरा लिया था, सो अब मैं तेल को कम कर लूँगी। ये तेल मैंने कम कर लिया है। दो इंच अदरक, दो इंच के जितना अदरक लिया है, पंद्रह सोलह कली लहसुन ली हूँ, इसे भी फ्राई करना है। अदरक लहसुन मेरे फ्राई हो रहे हैं, ये भी फ्राई हो गए। अब मैं इन्हें निकाल लूँगी। दो टमाटर को मैंने स्लाइसेस में काटे थे, इन्हें भी अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। ये टमाटर भी फ्राई हो गए हैं। इन मसालों को ठंडा करके मैं इसका पेस्ट बना लूँगी। ये देखिए मैंने इसका पेस्ट बना लिया। जो तेल मैंने कम किए थे अब उसी तेल को मैं यूज़ करूँगी। ये तेल मैंने कढ़ाई में डाल दिए हैं। तड़का के लिए वन फोर्थ स्पून ज़ीरा, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो तेज़पत्ता, दो छोटी इलायची, तीन चार लौंग मैंने लिया। इसे तड़का लगाने के बाद जो मसाला मैंने पीसा था उसे डाल देना। इसे डाल के अच्छी तरह से मिलाना है। और फिर जार में मैं थोड़ा पानी डाल के उसे भी मैंने डाल दिया। अब मैं इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करूँगी। वन फोर्थ स्पून हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और वन एक छोटा चम्मच नमक। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके ढककर मैं इसे ऑयल सेपरेट होने तक पकाऊंगी। ये देखिए ऑयल सेपरेट होने लगे हैं, मसाले अच्छी तरह से भून गए हैं। अब मैं इसमें दो चम्मच दही डालूंगी। दही को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है। आंच को मैंने सीम पे लगा दिया है। दही जब भी डालें आंच को सीम पे कर दें, कई बार ऐसा होता है कि दही फट जाती है। ये देखिए दही को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। दही अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। दही की कटोरी में ही मैंने पानी लेके और उसमें डाल दिया है। अब मुझे पानी मिलाना है। अब ग्रेवी की थिकनेस आपको जैसी चाहिए उसी के अकॉर्डिंग आप पानी डालें। मैंने करीब इसमें एक गिलास पानी डाल के इसकी गाढ़ी गाढ़ी प्यूरी बना रही हूँ। मुझे इसकी थिकनेस ऐसी ही चाहिए। फिर मैंने ढक कर इसे देखिए पकाया है। ये अच्छी तरह से पक गए हैं। अब मैं इसमें वन स्पून कसूरी मेथी रब करके डाल दी हूँ। ये हमारा होममेड paneer है, करीब मेरा तीन सौ ग्राम paneer है। अब मैं उसमें डाल रही हूँ। इसे भी अच्छी तरह से मिला दें।
अब मैं इसमें कुछ धनिया की पत्ती ऐड कर रही हूँ और एक चम्मच मैं इसमें फुल क्रीम डाल रही हूँ। इसे भी डालकर अच्छी तरह से मिला दें। आप चाहें तो इसमें एक चम्मच घी भी डाल सकती हैं। और ये मैंने वन फोर्थ स्पून इसमें शुगर ऐड किया है। बस इसे अच्छी तरह से मिला दें। तीन चार मिनट इसे सीम पे रहने दें। बस Majedar paneer तैयार है।